आप सबका हमारे चैनल श्रीमत धूम रेमेडीज पर स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि दिपावली जो कि एक नौबर के दिन है या धंदेरस के दिन जब आप माता लक्षमी के लिए थाल बनाएंगे तो उस थाल में आप क्या चीजें ऐसी रख सक अपने तीजोरी में रख सकते हैं तो सीधी बात आप उन चीजों को रखेंगे जो माता लक्षमी उपती प्रिये तो चीजें आपकी थाली में होनी चीए जिसें उन्हें अर्पित करने के बाद आप तीजोरी में रखेंगे बताने से पहले मैं यह बता दूं कि आप कोई प्रिचर पॉड़क्त चाह कुछ भी हो जो भी दिपावली दशेरा कभी भी किसी चीज़ का उप्योग होता हो वह आप शिवागु डॉट कॉम या हमजा.com से प्राप्त कर सकते हैं बिल्कुल जैनियू नौरत हुटे तो दिखिए जब माता लक्षमी की जिए पूजा के अधाल बनाएंगे तो जो चीज़ें रहेंगे तो रहेंगे जो अपने हिसाब से रहेंगे पर उसमें आप अच्छे वाले बड़े साइस के गोमती चक्र रखें यह जरूर होना चाहिए पूजा के बाद आप गोमती चक्र को तिजोरी में रख सकते हैं धनस्थान पे रख सिघनश करते हैं तो अपने केश कांटर में रख सकते हैं इसी प्रकार आप फल्दी की गाठ पीली कौडियां अच्छी नारियल बात अउसके भड़ास उठा कर तिजोरी में रख सकते हैं धन अस्तान पर रख सकते हैं महालक्ष्मी की पूजन में गुमती चक्र ऐसे भी रखना चाहिए बेशक बड़े साइस की नहों छोटे साइस की से प्रप रखिए गुमती चक्र घर में धन समंदिला दिलाता है पूजा में लक्ष्मी यंद्र, कुभेर यंद्र और श्री यंद्र रखना चाहिए यदि अस्वटिक का श्री यंद्र हो तब तो सर्वस्रेष्ट है इंडियान अस्वटिक का श्री यंद्र हो तो सर्वस्रेष्ट है छोटा साहिस का हो तो आप तिजोरी में रखती हैं बड़ा साहिस का हो तो आप मंदिर में रख सकते हैं एकाक्षी नारियल दक्षनावर्ति शंग माता लक्षमी को अति प्रिये तो छोटा शंक हो तुसे भी आप तिजोरी में रख सकते हैं, मंदिर में भी रख सकते हैं, उसमें जल भरके आप पुरे कमरे में चरकाओ कर सकते हैं रशनावर्थी शंक से, और उसके बाद दिप्यावली से की नियम आपको बनाना है, वो यह कि घर में जब भी खाना बने, तो पहली रोटी जो गाय को दे दीशे, तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है, आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीशे, धन्यवाद